जिसका बीर्य दो से तीन मिनट के अंदर जड़ जाता है जिनकी संभोग करने की टाइमिंग कम है जिनके अंदर नामर्दी आ गई है नपुन सकता आ गई है लिंग की ताकत खतम हो गई है बहुत देर लिंग सहलाने के बाद खड़ा भी होता है तो जैसे ही अंदर डाल कर अं जाता है बीर्य को कितना भी रोकने की कोशिस करें लेकिन अगर आप अपने बीर्य को नहीं रोक पाते तो आप इस औसधी का इस्तमाल करें ठोकते ठोकते ठक जाओगे सरीर से आपके पसीना निकलेगा लेकिन आपका बीर्य नहीं निकलेगा इतना जादा सक्तिसाली औसधी ह तो चलिए जाने इस आउसधी के बारे में इस से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगले आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अद्भुत अउसधी को यह अद्भुत अउसधी तयार करने के लिए आपको सिर्फ दो चीजों की आवे सकता है सबसे पहली चीज आपको चाहिए लहसून और दूसरी चीज चाहिए आपको गुड़ गुड़ और लहसून का इस्तमाल करके 80 साल का बुढ़ा भी कुवारी माल का पानी जाड़ देगा इतनी ज़्यादा पावरफुल चमतकारी आयुरवेदिक औसधी है तो चलिए जाने सबसे पहले नमबर पर आपको गुड़ ले लेना है धाई सो ग्राम की मातरा में और पचास ग्राम की मातरा में आपको लहसून लेना है आपको प्रति दिन सुबह साम दोनो टाइम खाना खाने से पहले आपको चार लहसून की कलियों को अच्छी तरीके से छीलना है आपको लहसून की कलियों को छीलें और उसे कूट करके पीस करके उसकी चटनी बना लें चटनी में आपको गुड का इस्तमाल करना है गुड में आपको गुड को फोड करके उसमें आपको लहसुन की चटनी मिला करके मिक्स करना है मिक्स करके आपको इसे मुह में रखके बिना पानी के आपको चूस लेना है इसे खाने के बाद लगभग 15 मिनट तक किसी भी चीज का सेवन ना करें 15 मिनट के बाद आप कुछ भी खा सकते हैं पी सकते हैं इसे सिर्फ लगातार 3 दिनों तक इस्तमाल कर लो आपका बीर्य गोंद से भी जादा गाढ़ा हो जाएगा ठोकते ठोकते ठक जाओगे सरी से पसीना निकलेगा लेकिन आपका बीर्य नहीं जड़ेगा बाई बाई फ्रेंड